कोरोना संकट में अस्पतालों का क्या हाल है? मेरिकल सिस्टम किस तरह से सरिंडर कर चुका है? ये किसी से छिपा नहीं है कहीं बेड की कमी तो कहीं ऑक्सिजन पर कोहरा कहीं जगा हाला तो ऐसे है कि मरीजों को अस्पताल ले जाने के लिए एंबुलेंस तक मोहिया नहीं हो पा रही सबसे ज़्यादा तरस्त हालात बड़े शहरों में ऐसे में लोग इलाज की आस में छोटे शहरों का रुख कर रहे हैं वो भी एयर एंबुलेंस के जरीए लेकिन कैसे एयर एंबुलेंस की बढ़ती मांग परिशानी का सबब बन रही है यह भी आप देखने हैं तेजी से बढ़ती कुरोना महमारी और बड़े शहरों में इलाज ना मिल पाने के परिशानी कहीं बैट नहीं मिल रहा तो कहीं ऑक्सीजिन की किल्लत है ऐसे में लोग अब छोटे शहरों की तरव भागने लगे यह काम तेजी से हो सके इसके लिए एर एंबुलेंस का सहरा लिया चा रहा है हर रोज तरजुनों कॉल आ रही एर एंबुलेंस के लिए लोग मुहमागी रकम देने को भी तयार बड़े पैमाने पर बढ़ी इसे डिमांड ने एर एंबुलेंस कंपनियों के टेंशन भढ़ा दी हला तैसे हो चुके कि अब एर एंबुलेंस मोहिया कराने वाली कंपनियों का भी दम फूर रहा है हम इस बढ़ती डिमांड को बिल्कुल भी फुल्फिल नहीं कर पा रहे हैं भारत में 15 से 20 एर अंबुलेंस हैं जो पूरे कंट्री में हैं आठ से नौ दिल्ली में हैं और हर एक ऑपरेटर को 25 से 30 डिमांड कोविट पेशन्स की डेली आ रहे हैं जो वो नहीं कर पा रहे हैं इनके बड़े चालेंजिस हैं इसके सबसे बड़ा चालेंज हमारे पास पॉड्स नहीं हैं कोविट के पॉड्स जिसमें ट्रांसफर किया जाता है बेट टू बेट ट्रांसफर होता है ये उसके लिए हमारे पास इनफ कोविट पॉड्स नहीं है आपको पता दें कि हंडुस्तान में सफ 15 एर अम्बुलेंस है जिन में सब से जाधा एर अम्बुलेंस की तेराध धिली में है लेकिन हरान करने वाली बात यहां रोजाना 15-20 लोग ऐर अम्बुलेंस के लिए कॉल करते थे वो आकड़ा बढ़कर 200 से 300 के कड़े पहुंच चुका है और तो और महामारी के चलते लोग बड़े शहरों में नहीं बलके छोटे शहरों का रुख कर रहें जो पेशन्स को कारी करें और ये पंदरा जो एर अंबुलनस है उनमें भी सारे हнов पेशन्स नहीं करते हैं ना ही स्टाफ है ना ही क्रू मेंबर है और ना ही एर अंबुलनस की तादाद जादा है ऐसे में कम्पनियां कैसे इस डिमार्ट का पूरी करें ये उन्हें समझ नहीं आ रहा है बियो रेपोर्ट टीवी नाइन भारत वर्ष फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौ बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्ष पर